दिल्ली में शुक्रवार को सुबह सुबह गोलियों की तड़तड़ाहट सुनाई दी। दिल्ली पुलिस के साथ मुठभेड़ में एक अपराधी मारा गया है। दरअसल पश्चिम दिल्ली में एक कार शोरूम में गोलीबारी में कथित तौर पर शामिल एक शूटर दिल्ली पुलिस की स्पेशल यूनिट के साथ मुठभेड़ में मारा गया। ये मुठभेड़ शुक्रवार तड़के शाहबाद डेयरी इलाके के पास हुई। अजय उर्फ गोली पुर्तगाल निवासी कुख्यात अपराधी Himanshu Bhau का शार्प शूटर था। एक अधिकारी ने बताया कि वो एक कार से जा रहा था और जब पुलिस ने उसे रोकने की कोशिश की तो उसने पुलिस टीम पर गोलियां चला दी। पुलिस के अनुसार अजय हरियाणा के रोहतक का मूल निवासी था और वो राज्य और दिल्ली में हत्या, हत्या के प्रयास तथा शस्त्र अधिनियम के तहत अपराधों समेत एक दर्जन मामलों में शामिल था। पुलिस के मुताबिक वह दस मार्च को सोनीपत के मुरथल में एक व्यापारी की हत्या में भी शामिल था। अजय ने छह मई को सत्ताईस साल के मोहित रिधाव के साथ मिलकर तिलक नगर इलाके में पुरानी लग्जरी कारों के एक शोरूम पर गोली चला दी। गोलियां कांच के दरवाजों और खिड़कियों पर लगी और सात लोग घायल हो गए। हमलावरों ने घटना के बाद हाथ से लिखा एक नोट छोड़ा था, जिसमें तीन बदमाशों भाऊ, नीरज फरीदकोट और नवीन बाली के नाम थे। पुलिस ने बताया था कि शोरूम के मालिक को एक अंतर्राष्ट्रीय नंबर से कॉल आया था और फोन करने वाले ने उनसे रंगदारी के रूप में पांच करोड़ रुपए की मांग की थी। पुलिस के अनुसार बाद में रिधाव को कोलकाता से गिरफ्तार कर लिया गया।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।